नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का संस्कृति आईएएस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा भाषण में कही गई एक खास बात की, जिसकी वजह से एक अच्छा खासा विवाद जन्म ले चुका है। इन्होंने हाल ही में अपने एक भाषण में प्रस्तुत किया कि कांग्रेस अल्पसंख्यकों के लिए बजटीय आवंटन का 15% अलग रखना चाहती है। इन्होंने साफ-साफ कहा कि देखिए जी, कांग्रेस की मंशा थी पुरानी, जो चाहती थी कि 15% बजट का हिस्सा सिर्फ और सिर्फ अल्पसंख्यकों को मिले और बाकी का बचा हुआ 85% सभी बाकी लोगों को जाए। तो यह जो स्टेटमेंट था इन्होंने कांग्रेस को लेके कहा, तो कांग्रेस ने इस पे अपने जवाब दिए, अपनी बातें कही। पर आप लोग को क्या लगता है, क्या अल्पसंख्यक लोगों को 15% बजट का हिस्सा दिया जाना ठीक है या नहीं है, या अल्पसंख्यक लोगों के लिए सिर्फ 15% दिया जाना उनका विकास कर सकता है? क्या तक्ष? देखो, दो तरीके होते हैं कि 15% बजट का हिस्सा और मात्र 15% बजट का हिस्सा। क्या लगता है? इसके दौरान हमें एक खास बात यह भी देखने को मिली कि कहीं ना कहीं कांग्रेस को जो एक प्रकार से दूसरी पार्टी द्वारा प्रस्तुत किया जा रहा है, वह यह भी प्रस्तुत किया जा रहा है कि कांग्रेस अलग-अलग बजट चाहती थी धर्मों के आधार पर। तो क्या यह संभव है हमारे देश में, और धार्मिक आधार पर हमें अलग-अलग बजट स्वीकार किए जाने चाहिए या व्यवस्था की जानी चाहिए, क्या लगता है? तो यही है हम लोग की आज की न्यूज़ और काफी खास है। Congress wanted to spend 50% of budget on Muslims, ये बात कही है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। तो चीजें तो अपने आप में खास है, महत्वपूर्ण है। अब इससे संबंधित सभी चीजों को हम लोग को समझना जानना जरूरी होगा। यह टाइम्स ऑफ इंडिया की न्यूज़पेपर कटिंग है। इतनी चीजें क्लियर है। क्यों कही गई है ये बात, ऐसा क्या काम किया था कांग्रेस ने जिस वजह से सब कुछ हुआ था, उसके ऊपर बाकी फिर उस समय विपक्ष की क्या प्रतिक्रिया थी। तो देखिए, फिलहाल इससे संबंधित एक जो प्रश्न है वो हो सकता है कि आप लोगों से मुख्य परीक्षा में पूछा जाए, क्या भारतीय संविधान की धर्मनिरपेक्ष प्रकृति धार्मिक आधार पर बजट विभाजन की अनुमति देती है, समीक्षा कीजिए। तो मुख्य परीक्षा की दृष्टि से खास है ये पूरा मामला, तो जरूरी है कि आप लोग चीजों को समझते जानते हुए अपने विचार कमेंट कर सकते हैं, इस प्रकार से प्रश्न को तैयार भी कर सकते हैं। हम लोग समझते हैं इससे जुड़ी सभी चीजें जो आपको नोट्स बनाने में मदद करेगी और आगे की तैयारी में हेल्पफुल रहेगी। तो ये जो पूरी की पूरी कहानी है, यह कहानी शुरू होती है वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में। वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में सबसे पहली बार ऐसा हुआ था जब अल्पसंख्यक कल्याण के उद्देश्य से एक खास कार्यक्रम शुरू करने की बात कांग्रेस सरकार में की गई थी। वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में कौन थे प्रधानमंत्री? एग्जैक्टली आप सही हैं, श्रीमती इंदिरा गांधी उस समय प्रधानमंत्री पद पे थी। तो उनके काल में बात आई थी कि जी अल्पसंख्यक समुदाय के कल्याण के लिए हमारे देश में एक पंद्रह सूत्रीय कार्यक्रम होना चाहिए। ये सारी बातें हुई थी। हालांकि चीजें बहुत अधिक आगे उस समय नहीं बढ़ी थी, लेकिन चीजें सामने आने लगी थी कि हाँ, कांग्रेस का विचार जो है वह इस प्रकार है कि अल्पसंख्यक समुदाय का कल्याण हो और इसके लिए एक पंद्रह सूत्रीय कार्यक्रम हो तो चीजें और ज्यादा अच्छी हो जाएंगी। हालांकि यह सभी चीजें सोची समझी गई, विचार प्रस्तुत किया गया, लेकिन यहाँ पर इंप्लीमेंट नहीं हो पाई। जैसे कि हम लोग देखते हैं ना कि अटल बिहारी वाजपेयी साहब की सरकार में बातें रखी गई थी कि जी बिल्कुल हमारे मुद्दे हैं, राम मंदिर बनना चाहिए, धारा 370 हटनी चाहिए, लेकिन तब नहीं हटी। कब हटी? अब जाके हटी है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के काल में। ठीक उसी प्रकार पंद्रह सूत्रीय जो कार्यक्रम होना चाहिए अल्पसंख्यक कल्याण के लिए, उसकी बात वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में सामने आ गई थी, लेकिन उस समय चीजें क्लियर नहीं हुई थी। क्या चाहती थी उस समय इंदिरा गांधी सरकार? तो इनका खास उद्देश्य था कि जो अल्पसंख्यक समुदाय है हमारे देश का, खास तौर पे मुस्लिम समुदाय, चीजों को समझते जानते हुए चलिएगा, ठीक है। तो कह रहे हैं कि जो हमारे यहाँ समुदाय है इनको खास तौर पे सांप्रदायिक वैमनस्य और हिंसा का खतरा रहता है, इस वजह से चिंताओं में रहते हैं। अब सांप्रदायिक वैमनस्य और हिंसा की वजह से क्या होता है कि इनका विकास नहीं हो पाता, ना ही सामाजिक विकास हुआ है, ना ही शैक्षिक विकास हुआ है, ना ही आर्थिक विकास हुआ है और ना ही इनका बहुत अधिक प्रतिनिधित्व है सरकारी नौकरियों के अंदर। सब जगह पे यह पीछे रह गए हैं। अल्पसंख्यक होने के साथ साथ पिछड़े भी हैं ये सभी क्षेत्रों से, तो जरूरी है कि इनकी स्थिति में सुधार आए। सुधार कैसे आएगा? इस प्रकार के कार्यक्रम के माध्यम से। इन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि इस प्रकार का कार्यक्रम जब लागू हो तो सरकारी रोजगार में अल्पसंख्यकों का प्रतिनिधित्व बढ़ जाए और साथ साथ आर्थिक सशक्तिकरण भी हो, हमारी यही मंशा है। तो बातें आ गई, लेकिन इन सभी चीजों को इंप्लीमेंट करने का काम शुरू होता है वर्ष 2004 में, जिस समय मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बनते हैं। तो प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के काल में हम देखते हैं कि 15 सूत्रीय कार्यक्रम जो उन्नीस सौ तिरासी का था फिर एक बार फ्रेम में आ जाता है और दोबारा इसके ऊपर काम शुरू हो जाता है। हालाँकि यहाँ पर स्थिति बदल गई। 2004 में जिस समय ये सारी बातें शुरू हुई काफी तेजी से आगे बढ़ी, तेजी से इस प्रकार आगे बढ़ी कि 15 सूत्रीय कार्यक्रम का विचार इन्होंने रखा, वहीं साथ साथ इन्होंने यहाँ पर यह भी निर्धारित किया कि हम चाहते हैं कि हमारे देश की जो विभिन्न योजनाएँ चल रही हैं उन विभिन्न योजनाओं के तहत लक्ष्य और परिव्यय का 15% अल्पसंख्यकों के लिए निर्धारित किया जाना चाहिए। यानी कि हमारे देश की कोई भी योजना है, कोई भी कार्यक्रम है, कोई भी घोषणा है, उन सभी चीजों में हम घोषणा करते समय या चीजों को लागू करते समय पहले ही ये निर्धारित कर लें कि उसका 15% अल्पसंख्यकों के हिस्से में जाना चाहिए। इतनी चीजें क्लियर कट होनी चाहिए। जैसे कि हम लोग बहुत सारे काम करते हैं, सरकारी नौकरियों की बात कर लें, आरक्षण की बात कर लें, शैक्षणिक संस्थानों में आरक्षण की बात कर लें, हमें पता है कि जी साढ़े सात प्रतिशत का आरक्षण एसटी के पास जाएगा, पंद्रह प्रतिशत का आरक्षण एससी के पास जाएगा, सत्ताईस प्रतिशत ओबीसी के पास जाएगा, फिक्स रहता है। और सभी को पहले ही निर्देश मिले हो कि आपको जी इतने इतने प्रतिशत पे इसी इसी वर्ग के लोगों को अपॉइंट करना है या शामिल करना है, ये फिक्स है। ठीक उसी प्रकार का प्लान इनका था कि देखिए आप जिस प्रकार से आगे बढ़ेंगे पंद्रह सूत्रीय कार्यक्रमों को लेकर के, तो जितनी भी योजनाएँ हैं उन सभी के लिए आपको ध्यान रखना होगा कि पंद्रह प्रतिशत सीधा सीधा अल्पसंख्यकों के हितों में जाना चाहिए, इसके अलावा ये कहीं और नहीं जाना चाहिए, यह पहले आपको क्लियर करना होगा। तो इसी काम को अंजाम देने के लिए आगे सरकार ने कुछ प्रयास किए, जैसे कि सरकार आती है 2004 में, तो 2004 में सरकार आने के बाद में एक खास आयोग का गठन कर देती है। इस आयोग के लिए बोला जाता है कि यह जो आयोग है यह धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए एक राष्ट्रीय आयोग है और इस आयोग की अध्यक्षता दी गई रंगनाथ मिश्रा साहब को, जिस वजह से ये जो आयोग है इस आयोग को रंगनाथ मिश्रा आयोग के रूप में जाना जाने लगा। हालांकि अभी की स्थिति जो थी वह थी अल्पसंख्यकों की, यानी कि सभी को शामिल किया गया, जितने भी अल्पसंख्यक हमारे देश के थे। इस आयोग को जिम्मेदारी दी गई कि देखो जी हमारे देश में फिलहाल जितने भी अल्पसंख्यक हैं उन सबकी स्थिति आपने समझनी है और उन सबके ऊपर हमें एक श्वेत पत्र चाहिए। इतना ही नहीं, आप जो रंगनाथ मिश्रा आयोग हैं आपके ऊपर जिम्मेदारी है कि आप हमें एक 15 सूत्रीय कार्यक्रम भी निर्धारित करके देंगे जो हमारे देश में अल्पसंख्यकों की दशा और दिशा के निर्धारण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। यह बात भी आपने ध्यान रखनी है। इस बात को लेकर के एक खास भाषण भी दिया गया, जो भाषण तत्कालीन राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम साहब के द्वारा दिया गया था। उन्होंने अपने भाषण में रंगनाथ मिश्रा आयोग को खास हाईलाइट किया और खास हाईलाइट किए जाने के साथ साथ इसके ऊपर जो जिम्मेदारियां हैं अल्पसंख्यकों के मामले में, इनसे जुड़े हुए 15 सूत्रीय कार्यक्रम के मामले में और अन्य चीजों के निर्धारण के लिए सब चीजें उन्होंने भी हाईलाइट की थी अपने भाषण के दौरान। चीजें इतनी के लिए हो गई तो इस प्रकार से कार्यक्रम चला, यह सरकार ने प्रयास किए। हालांकि जो पहला आयोग था इसके अधीन बहुत अधिक चीजें निर्धारित नहीं हो पाई, जिस वजह से फिर जो मनमोहन सिंह सरकार थी उन्होंने एक और दोबारा से गठन किया समिति का। यह जो समिति थी इसको कह रहे हैं कि यह एक उच्च स्तरीय समिति थी। इस समिति का गठन मार्च 2005 में किया गया, लगभग एक साल के बाद, है ना, या छह महीने हम लोग मान सकते हैं। अक्टूबर 2004 के बाद मार्च 2005 में लगभग छह महीने के अंतराल में ही दूसरी समिति देख ली। अब ये जो समिति थी इस समिति के अंदर अल्पसंख्यकों की बात नहीं हो रही थी, इस समिति में बात हो रही थी मुस्लिम समुदाय की। तो इस वजह से खास तौर पे यहाँ चीजें रखी गई कि मुस्लिम समुदाय की सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक स्थिति पर रिपोर्ट तैयार कीजिए आप, ये जिम्मेदारी है आपके पास में, और हमें बताइए कि हमारे देश में मुस्लिम समुदाय के लिए चीजों को कैसे निर्धारित किया जाए, उनका विकास कैसे निर्धारित हो, उनकी प्रगति कैसे निर्धारित हो, उनकी उन्नति कैसे निर्धारित हो, उनकी वर्तमान में स्थिति क्या है उसकी समीक्षा कीजिए और उससे संबंधित फ्रेमवर्क आप हमें बताइए। तो यह जिम्मेदारी वर्ष 2005 के इस आयोग को दे दी गई, इस समिति को दे दी गई। जिम्मेदारी दी गई अध्यक्षता की सेवानिवृत्त न्यायाधीश राजेंद्र सच्चर साहब को। इन्होंने जिम्मेदारी संभाली, चीजें आगे बढ़ी और इनके द्वारा जो भी सुझाव थे, जो भी समीक्षाएं थी, जो भी मूल्यांकन था और जो भी निष्कर्ष थे, उन सभी के आधार पर फिर तैयार होता है एक 15 सूत्रीय कार्यक्रम। और उस 15 सूत्रीय कार्यक्रम को हम देखते हैं कि आने वाले समय में वह देश में लागू भी हो जाता है।
तो यही पूरी की पूरी स्थिति है। वर्ष 2006 में 15 सूत्रीय कार्यक्रम की घोषणा कर दी जाती है मनमोहन सिंह सरकार के द्वारा, और जो ये 15 सूत्रीय कार्यक्रम था इसके अंदर कुछ खास चीजों को शामिल किया जाता है, और उन खास चीजों में शामिल है 15% का एक स्पेशल सेपरेशन हर एक योजना में, हर एक बजट में और हर एक स्थान पर जहां कहीं भी अल्पसंख्यकों को लाभ मिल सकता है वहां पर 15% की व्यवस्था कर देना। तो इस जो पूरा का पूरा ये 15 सूत्रीय कार्यक्रम था, इसमें बात की गई कि किस प्रकार से शिक्षा के अवसरों को अल्पसंख्यक समुदाय के लिए बढ़ाया जाए। इसमें बात की गई कि रोजगार में अल्पसंख्यकों की समान हिस्सेदारी कैसे सुनिश्चित हो। इन्होंने बात की कि स्वरोजगार के लिए क्रेडिट सहायता अल्पसंख्यकों के लिए कैसे कैसे बढ़ाई जा सकती है, राज्य और केंद्र सरकार की नौकरियों में किस प्रकार से अल्पसंख्यकों को अधिक संख्या में भर्ती किया जा सकता है, उनके जीवन स्तर को कैसे सुधारा जा सकता है और योजनाओं में अल्पसंख्यकों के लिए उचित हिस्सेदारी कैसे निर्धारित की जा सकती है। उचित हिस्सेदारी मतलब सीधा सीधा 15% वाला फॉर्मूला जो मैं आपको बता रहा हूँ। इसके अलावा सांप्रदायिक वैमनस्य और हिंसा की रोकथाम और नियंत्रण करना अल्पसंख्यक समुदाय के लिए, जैसे खासतौर पर सांप्रदायिक वैमनस्य की स्थिति हम देखते हैं कि हिंदू मुस्लिम वाली ही खासतौर पर होती है। पहले बहुत होते थे विवाद, पहले बहुत झगड़े होते थे, हालांकि अभी फिलहाल स्थिति हमारे देश में अच्छी हो गई है, लोग समझदार हो गए हैं और इस प्रकार से लड़ाई झगड़े अब हमारे देश में नहीं होते। लेकिन पहले एक खास मुद्दा रहा करता था हमारे देश में, हम लोग यह भी देखते हैं। इतनी चीजें क्लियर है, ये महत्वपूर्ण बातें हैं उन 15 सूत्रीय कार्यक्रम की जो हम लोग यहाँ पर समझ रहे हैं। तो उस समय सरकार की यही सब मंशा थी कि अल्पसंख्यकों की स्थिति सुधरे और चीजें आगे बढ़े। जिस प्रकार से ये पूरा का पूरा 15 सूत्रीय कार्यक्रम तैयार हुआ था, इस 15 सूत्रीय कार्यक्रम को फिर लागू भी किया गया। यह लागू हुआ था 11वीं पंचवर्षीय योजना में, याद रखिएगा 11वीं पंचवर्षीय योजना में इस 15 सूत्रीय कार्यक्रम को शामिल किया गया और शामिल करने के बाद देश में लागू भी कर दिया गया, चीजों को आगे बढ़ा दिया गया। चीजें आगे बढ़ी, काफी अच्छे से बढ़ रही थी, हम लोग यह भी देख रहे थे मनमोहन सिंह सरकार के अंदर, और जिस प्रकार से जो भी सहायता हो सकती थी अल्पसंख्यकों की वो सब की ही जा रही थी। हालांकि वर्ष 2014 में हम देखते हैं सरकार बदली, और ऐसा नहीं कि सरकार बदली उसके बाद चीजें हुई। सरकार बदलने से पहले हमने देखा था कि विपक्ष के द्वारा बहुत ही अधिक स्तर पर इसको क्रिटिसाइज भी किया गया था, विपक्ष को स्वीकार ही नहीं था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अभी खुद जिस समय वह भाषण दे रहे थे उन्होंने खुद ये बात स्वीकार की है कि देखिए जी, कांग्रेस ने 15 सूत्रीय मांगे तैयार की, उन्होंने कहा कि अल्पसंख्यकों के लिए 15% की व्यवस्था होनी चाहिए, खासतौर पे आवंटन के मामले में उन्हें 15% का लाभ सीधा मिलना चाहिए, कुछ भी ऊपर नीचे इसमें नहीं होना चाहिए। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अभी खुद भाषण देते हुए कहा कि जिस समय कांग्रेस के द्वारा यह प्रस्ताव लाया गया था, ये सारी बातें रखी गई थी, मैंने कड़ा विरोध किया है, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरे देश में बजट का बंटवारा हो, मैं ये कभी भी स्वीकार नहीं करूंगा। बजट का बंटवारा वो भी किस आधार पर, धार्मिक आधार पर हो, मेरे को यह नहीं चाहिए, क्योंकि हमारा संविधान ही इसकी इजाजत नहीं देता। इन्होंने यह कहा कि मैं नहीं चाहता कि नौकरियों और शिक्षा में धर्म आधारित आरक्षण हो, और लगातार शुरुआत से हमने देखा है कि भारतीय जनता पार्टी ने धर्म आधारित आरक्षण का विरोध किया है। ये लोग मानते हैं कि हमारे देश में ये सब कुछ होना ही नहीं चाहिए। जो लोग पिछड़े हैं जिनकी स्थिति वास्तव में चाहती है कि भाई आरक्षण मिला उनको मिलना चाहिए, लेकिन अगर आप ये कहेंगे कि धर्म को आधार बना लिया जाए, उसके आधार पर आरक्षण दे दिया जाए, तो बिल्कुल कतई इसको देश में स्वीकार नहीं किया जाएगा। ये बात सीधे तौर पर खारिज की है हमेशा से इनके द्वारा। इन्होंने यह भी कहा है कि हम एकल बजट की संकल्पना में विश्वास रखते हैं, हम चाहते हैं कि धार्मिक आधार पर बजट ना हो। ऐसा नहीं हो कि हमारा जो बजट है, मान लीजिए हमारा हंड्रेड परसेंट बजट अब डिवाइड होने लगेगा कि पचास प्रतिशत हिंदुओं के हिस्से में जाएगा, पंद्रह प्रतिशत यह जाएगा मुस्लिमों के हिस्से में, पाँच प्रतिशत जाएगा क्रिश्चियंस के हिस्से में, इसके अलावा सिख के हिस्से में कुछ कुछ हो जाएगा, इसके अलावा पारसियों के हिस्से में कुछ कुछ हो जाएगा। ये सब कुछ नहीं चाहिए। अगर बजट का आवंटन इस प्रकार से होगा तो देश की प्रगति हो ही नहीं पाएगी। इस वजह से हम चाहते हैं कि बजट एकल हो, योजनाओं पर आधारित हो, कल्याण पर आधारित हो, इंफ्रास्ट्रक्चर पर आधारित हो, आधारभूत ढांचे पर आधारित हो, जीडीपी पर आधारित हो, ना कि धर्म किसी विशेष पर। ये हम नहीं चाहते और हम किसी प्रकार की संवैधानिक छेड़छाड़ नहीं करना चाहते। खुद बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने ही यह व्यवस्था की है देश में कि इस प्रकार का आरक्षण रहेगा, किस प्रकार से व्यवस्था होगी, और धार्मिक आधार पर आरक्षण को उन्होंने नहीं स्वीकारा था। तो आज के समय में हम भी इन चीजों को नहीं स्वीकारेंगे, इसके लिए हम पहले से ही तैयार हैं। इस वजह से हम देखते हैं कि जितने भी बड़े नेता रहे, चाहे खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो, जिस समय पंद्रह सूत्रीय कार्यक्रम आया था और पंद्रह प्रतिशत अल्पसंख्यक के लिए इस प्रकार की व्यवस्था की बात की गई थी, तो उन्होंने खुद क्रिटिसाइज किया है, बार बार क्रिटिसाइज किया, चीजों का विरोध किया, उन्होंने ये बात स्वीकारी भी। ये तो बात रही सारी की सारी कांग्रेस के प्रयासों की और दूसरी सरकार की द्वारा उसके द्वारा प्रस्तुत की गई स्थिति की। पर आप लोगों को क्या लगता है, क्या हमारे देश में वास्तव में अल्पसंख्यक लोगों के लिए एक अलग बजट की व्यवस्था होनी चाहिए कि मतलब ऐसी व्यवस्था हो जाए कि एक खास बजट बने और उसका सीधा लाभ अल्पसंख्यकों को ही मिले, या एकल बजट चल रहा है जिसमें से सभी के लिए सारी सुविधाएं, सभी योजनाएं, हर एक चीज अलॉट की जा रही है? क्या है आप लोग का मानना, क्या कहते हैं आप लोग की स्थिति, मुझे कमेंट में जरूर बता के जानिए। हालांकि कांग्रेस सरकार द्वारा जो प्रयास किए गए थे उसके ऊपर आप लोग का क्या रुझान है? और हम लोग हमेशा से देखते हैं कि अल्पसंख्यकों को खासतौर पे यही माना जाता है कि मुस्लिम समुदाय के लिए ही प्रयास हो रहे हैं, और इसी वजह से हमारी जो न्यूज़ की हेडलाइन थी वह भी इस प्रकार से कह रही थी। तो जनरली अल्पसंख्यक के अंदर जो सबसे बड़ा समुदाय है वह मुस्लिम ही है, जिसके तौर पे अगर आप कोई भी काम करेंगे तो सीधा सीधा लाभ उन्हें ही खासतौर पर मिलेगा। तो इस वजह से ये पूरा मामला विवाद का विषय भी बना रहा है हमेशा से। बट आप लोग का क्या कहना है, कांग्रेस की प्रतिक्रिया सही थी या कांग्रेस के कार्यक्रम सही थे या बीजेपी सही, किसके पक्ष में आप लोग जाना है, किसका समर्थन करना चाहेंगे, और क्या आप चाहते हैं कि वास्तव में अलग अलग बजट देश में हो? कमेंट में विचार जरूर बताने हैं, अपने नोट्स जरूर तैयार कर लेने हैं इस प्रश्न के लिए। वहीं इसके साथ ही वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है, कुछ नया सीखने जानने समझने को मिला है तो बाकी साथियों तक जरूर शेयर करना है। जितनी समितियों की बात बताई है और जो कार्यक्रम बताए हैं इनको नोट जरूर कर लीजिएगा, आपको कहीं ना कहीं पूछा जा सकता है तो आप लोग बता पाएंगे आराम से। तो इसी के साथ हम लोग आज की वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, बाकी बातें करेंगे अगली वीडियो में कुछ नए विषयों के साथ। तब तक के लिए मुझे विदा दीजिए आप लोग। Thank you so much.